नहीं है प्राइम टीवी सच साहस सरोकार एलुवीरा के गुड के बारे में एलुवीरा के गजब के फाइदे एलुवीरा को आयुर्वेद में कहा जाता है महराजा और श्दी की दुनिया में कहते हैं संजीवनी बिमारियों के दुश्प्रभाव दिलाता है बरी राहत एलुवीरा के सेवन से लोग बिमारियों के दुश्प्रभाव से बच सकते हैं अगर नियमित रूप से इसका सेवन करते हैं तो हमारी स्वास्त के साथ साथ हमारी तवचा भीज से हत्मन रहती है ये एक शांदार अंटी बैक्टीरिया अनुतेजक पौधे के रूप में काम करने के अलावा जुर्यों से छटकारा पाने में भी मदद करता है तवचा को मौिस्टिराइज करने में मदद मिलती है और तवचा से मृत कोशिकाओ को हटाता है वही अगर आपको पेट से सम्बंदित बिमारिया है तो अलोवीरा का सेवन कर सकते है बता दे कि इसका रस पीने से पेट और आंतों में जलन को कम करने में मदद मिलती है और रस चेचिड़ा आंत्र सिंड्रोम, कोलाइटिस और आंत के अन्य सूजन सम्बंधी विकारों में सूजन को कम कर सकता है इसके अलावा अलोवीरा आंतों में स्वस्थ बेक्टीरिया भरा सकता है जो पाचन क्रिया में मदद करते हैं एक रिसर्च की मताबिक अगर आप मूँ के छालों से परेशान है तो दिन में कई बार अलोवीरा का सेवन कर सकते हैं जिससे आपको राहत मिलेगी रोजमर्रा की जिंदिगी में जो लोग मोटापे से परेशान है उनके लिए भी अलोवीरा राम बान साबित हो सकता है अलोवीरा रस में बीटा सेटोस्ट्रॉल गुन होता है जो शरीर में कॉलिस्ट्रॉल स्तर को कम करने में मदद करता है ऐसे ही नहीं अलोवीरा को औश्धियों का राज्या कहा जाता है इसमें ऐसे ऐसे ओजधी गुण मौजूद हैं जिन में कई बिमारियों से लड़ने में मदद मिलती है एक शोद में पता चला है कि एलोविरा में मौजूद ब्रेडिगनौस प्रती रक्षा प्रणाली को उत्ते जित करता है और संक्रमन के खत्रे को कम करता है एलोविरा में जस्ता भी शामिल है इससे हमें जीवानों को मारने और हमारे सेल जिल्ली के कारे की रक्षा करने में मदद मिलती है इसके साथ ही हमारे शरीर के लिए एलोविरा को अनुकूलन माना जाता है एलोविरा का रस ना कीवल मांसिक तनाव से राहत देता है बलकि शाररिक तनाव से निपटने में भी मदद कर सकता है और एलोविरा को शुगर लेविल को कम करने के लिए भी जाना जाता है इसमें ग्लोकोमोन्स मौजूद है जो रक्त शरकरा के स्तर को कम कर देता है वही एलोविरा में एंटिसेप्टिक गुण मौजूद है जो पाचन तंत्र को साफ करने में मदद करता है और खून को शुद्ध करने में भी मदद करता है अभी तक हमने जाना अलूविरा के फाइदे के बारे में, अब आगे हम जानेंगे उसके नुपसान के बारे में अलूविरा जेल को इस्तिमाल करना हमारी सेहत के लिए सुरक्षित माना जाता है लेकिन लेटेक्स से निकाले जाने वाले अप्रसारित रस का सेवन करने से कई साइड एफिक्ट्स पैदा हो सकते हैं अलोविरा रस में अंत्रक्विनॉन नामक गुन होता है जो रेचिक होता है और बड़ी मात्रा में डाइरिया पैदा कर सकता है इसके साथ ही अलोविरा में मौझूद लेटेक्स कोलाइटिस, क्रोहन रोग, एपेंडिसाइटिस, डाइवर्टिकिलोसिस, आंतों की बाधा, रक्त स्त्राव, पेट दर्थ और अलसर जैसी समस्याओं का कारण बन सकता है अलोविरा का रस पीने से जिन लोगों को अलर्जी है उन्हें अलोविरा के सीवन से त्वचा की दाने या पित्ती, खुजली या सूझी हुई त्वचा, सास लेने में कठनाई, सीने में दड़ और गले में जलन जैसी समस्याओं हो सकती है बता दे कि गर्ब और स्तन्पान कराने वाली महिलाओं को अलोविरा जूस लेना सकत मना है गर्वती महिलाओं में गर्माशे के संकुचन को प्रोथ साहित कर सकता है, जिससे गर्पात और जन्दोश हो सकते है अगर आलोवेरा फायदा करता है तो नुक्सान भी करता है इसके इस्तिमाल से पहले अपने डॉक्टर की सलाँ जरूर ले फिलाल से हसे जुड़ी इस खास कड़ी में अभी के लिए इतना ही आगे हम आपको ऐसी तमाम जानकारियों के बारे में बताते रहेंगे तब तक के लिए देखते रहें प्राइम टीवी